गुजरात बोर्ड आफ सेकंडरी एजूकेशन यानि जी एस इवी ने सौमबार की सुभई आठ बजे तक्षा दसवी कर रेजल्ट जारी कर दिया रेजल्ट जारी होने के साथ ही साथ लाख गुजराती बच्चों के इंतिजार खतम हो गया रेजल्ट में एक बार फिर छात्राओं ने बाजी मारी है उनका पासिंग प्रिशट 89.2-3 प्रिशट है जबकि लड़कों का पासिंग प्रिशट 84.6-7 प्रिशट रहा है इस बार बोर्ड के रेजल्ट में टॉप पर राजी का सूरत जिला रहा यहां के छात्रों का रेजल् में सबसे निचले पाइदान पर पार्टन जिला रहा है यहां कि चात्रों का रजल्ट सबसे कम 50.29 फीजदी रहा है इस साल गुजराद बोर्ट की कफच्छा दसवी की परिक्षा में कुल 7,72,771 चात्र सामिर हुए थे जिन में से 5,3,726 चात्रों ने परिक्षा पास की इस साल 12,090 स्टूडेंट ने ए ग्रेड 22,992 को ए ग्रेड टू 93,602 को बी ग्रेड वन और 1,30,97 को बीग टू ग्रेड मिला है परिक्षा में सामिल चात्रों ने GSEB की आधिकार एक वेबसाइट www.gseb.org पर जाकर अपना रेजल्ट चेक किया इस साल GSEB ने 28 मार्च से 9 अपरेल 2022 तक कक्षा 10 वी की परिक्षा आउजद की थी एक्जाम के खत्म होने के 45-50 दिनों के भीतर बोर्ड रेजल्ट जारी कर दिया है पिछले साल GSEB SSC के परिक चात्र और 3,666,722 चात्राइं सामिल थी कुल 8,57,000 चात्रों में से 17,186 ने A1, 57,362 ने A2, 1,973 ने B1, 1,50,432 ने B2, 1,85,266 ने C1, 1,72,253 ने C2, और 1,73,732 ने D-grade हासल किया था चात्रों के लिए प्रतेक बिशाय में कम से कम D-grade हासल करना आनिवाया था ऐसे प्रतिभागी जो D-grade हवी हासल नहीं कर पाए और E-grade लेकर आए उन्हें पूरक परिक्षा देने का मौका मिला था ध्रिक अत्रों का उन्हें,चितर को हम बा Ma